So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों के तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते हैं। आज के इस सेशन में हम लोग झारखंड जिला से संबंधित उन प्रश्नों का डिस्कशन करने वाले हैं जो कि ऑलरेडी आप लोग का चौकीदार एग्जामिनेशन में प्रश्न के बतौर पूछे जा चुके हैं। जैसा कि झारखंड की अभी बात करते हैं, चौबीसों जिला में चौकीदार भर्ती प्रक्रिया जो कि आप लोग को देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अभी हम लोग बात करते हैं तो नौ जिला में एग्जामिनेशन अभी आप लोग का जो भी भर्ती प्रक्रिया प्रोसेस है वो चीज़ अभी रुकी हुई है चुनाव के कारण। वहीं दूसरी ओर यदि हम लोग बात करते हैं तो सोलह जिला में एग्जामिनेशन हो चुके हैं और इस सोलह जिला में से दस जिला का जो क्वेश्चन पेपर है वो हमारे पास अवेलेबल है। और ये दस क्वेश्चन पेपर जो कि दस जिला में आप लोग का क्वेश्चन पेपर वो चीज़ जारी किया गया है। वहीं छः जिला का बात करते हैं तो यहाँ का जो क्वेश्चन पेपर है प्रश्न पत्र वो आउट नहीं किया गया। जैसे बोकारो हो गया, पश्चिमी सिंहभूम हो गया, ये कुछ कुछ ज़िले आप लोग देखते होंगे, लातेहार जिला, तो इन सारे ज़िलों में यानी कि छः जिला में क्वेश्चन पेपर को आउट नहीं किया गया। तो बट हम लोग बात करने वाले जो दस जिला का क्वेश्चन पेपर जो कि आप लोगों का जैसे विद्यार्थी हैं क्वेश्चन दिया गया आंसर की के रूप में वो क्वेश्चन भी बाहर आया, तो उन दस जिला रामगढ़ हो गया, गुमला हो गया, गिरिडीह, सिमडेगा, चतरा, लोहरदगा, कोडरमा, खूंटी, पलामू, गोड्डा, इन दस जिलों में जो भी झारखंड जिला से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं और आप प्रीवियस ईयर जो एनालिसिस आंसर की है वो चीज़ वीडियो आप देखे होंगे तो बहुत सारा क्वेश्चन जो कि तीन चार जिलों में सेम वही क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसलिए आप लोगों के लिए हमारे गुरुकुल मेंबर की तरफ से ये चीज़ डिसाइड किया गया कि आप लोग के इन दस जिला में हम लोग ये चार पांच वीडियो आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा। एक ये आप लोग का झारखंड जिला से संबंधित, दूसरा वीडियो रहेगा जो कि आप लोग को मैथ एंड रीजनिंग जितने भी इन दस जिला में से जहाँ जहाँ पूछे गए हैं मैथ और रीजनिंग से, उसका एक वीडियो लेक्चर आएगा। एक लेक्चर आएगा आप लोगों को जीके के जो क्वेश्चन है एंड जो साइंस के क्वेश्चन है, जीके में भी देखिएगा तो यहाँ पे आप लोग को जैसे ओलंपिक हो गया, पैरा ओलंपिक हो गया, इससे संबंधित आप लोग का यहाँ पे देखिएगा करंट अफेयर से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इसका एक आप लोग को वीडियो लेक्चर लाया जाएगा। एक दो तीन, तीन वीडियो लेक्चर आप लोग के लिए लाए जाएंगे और ये सभी जिला के लिए ये वीडियो क्लासेस आप लोग के लिए उपयोगी है। क्योंकि हम लोग यहाँ पे जिला का डीप नहीं देखेंगे, ये सभी जिला के जो नौ जिला में एग्जामिनेशन नहीं हुआ है ये सभी जिला के लिए आप लोग को ये क्लासेस इम्पोर्टेंट है।
चलिए अब हम लोग प्रश्न को ही ओर बढ़ते हैं और साथ में हम लोग साथ में और कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानकारियाँ प्राप्त करते चलेंगे, ताकि आप लोग का जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हो सकता है यही क्वेश्चन पूछ ले या इससे को रिलेट करके, तो वो प्रश्न आप लोग के छूटे ना। फिलहाल चलिए हम लोग सेशन को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न देखिएगा, 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य की साक्षरता दर क्या है? 2011 के जनगणना के अकॉर्डिंग झारखंड का जो साक्षरता दर है वो कितना है? वो है 66.41 प्रतिशत। यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग डिटेल्स में बातें करते हैं। देखिए ये तो ओवरऑल साक्षरता दर हो गया। मेल का साक्षरता दर यदि बात करते हैं तो मेल का है 76.84 प्रतिशत। फीमेल का बात करते हैं, महिला का साक्षरता दर झारखंड में वो है 55.42 प्रतिशत, यानी कि एट का आधा फोर का आधा, तो ये चीज़ हो गया मेल का छिहत्तर पॉइंट एट फोर, फीमेल का पचपन पॉइंट फोर टू। यहाँ पे दूसरे रूप में इस प्रकार पूछा जा सकता है, झारखंड का सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला वो है हमारा रांची जिला। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला तो वो है हमारा पाकुड़ जिला। रांची का साक्षरता दर बात करते हैं छिहत्तर पॉइंट जीरो सिक्स प्रतिशत है, पाकुड़ का अड़तालीस पॉइंट एट टू प्रतिशत है। ये तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन इसी प्रकार से जब आपको रिलेट होकर के पढ़िएगा तो वो चीज़ें आसान हो जाएंगी और एक भी प्रश्न छूटेगा नहीं। और ये प्रश्न आने वाले एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है। जाहिर सी बात है आप लोग तो सिर्फ चौकीदार में ही तो फोकस तो नहीं होंगे, पैरेलली आप झारखंड पुलिस, उत्पाद सिपाही या फिर और भी अपकमिंग वैकेंसियाँ जो कि झारखंड में देखने को मिलेंगी, जाहिर सी बात है उसका भी एग्जामिनेशन में बैठिएगा इंटर ग्रेजुएशन लेवल में, तो वो चीज़ भी हम लोग को यहाँ पे साथ में कवर अप करते चलना है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? झारखंड राज्य का गठन 15 नवंबर 2000 ईस्वी में। कब? 15 नवंबर 2000 ईस्वी में। और ये बिरसा मुंडा के जन्म दिवस के शुभ अवसर पर ही झारखंड राज्य का जो स्थापना दिवस है वो चीज़ 15 नवंबर में किया जाता है। यहाँ पे देखिए एक जिला में ये भी प्रश्न पूछा गया है, बिरसा मुंडा का जन्म दिवस, और ये बेसिकली रांची जिला में आप लोग को ये पूछा जा सकता है। रांची जिला नहीं, हर एक जिला के लिए बिरसा मुंडा से संबंधित जीवनी आप लोग के लिए इम्पोर्टेंट है। बिरसा मुंडा का जो जन्म हुआ था वो 15 नवंबर 1875 ईस्वी में और झारखंड राज्य का गठन 2000 ईस्वी में, यानी कि बिरसा मुंडा के 125वीं जयंती के शुभ अवसर पर झारखंड राज्य का वो चीज़ स्थापना किया गया।
ये तो जन्म की बात होगी। मृत्यु की बात करते हैं बिरसा मुंडा का तो 9 जून 1900 ईस्वी में रांची की एक जेल में हैजा नामक बीमारी के कारण वो बताई जाती है। अगला प्रश्न है, झारखंड के किस जिला में डिमना झील स्थित है? डिमना झील, डिमना झील ये आप लोग का जमशेदपुर में अवस्थित है। हजारीबाग झील की बात करते हैं तो ये हजारीबाग में ही अवस्थित है। और कुछ झील जो कि जमशेदपुर के लिए इम्पोर्टेंट है, डिमना झील, हुड़को झील, जयंती सरोवर और डोबो झील और बुरुडी झील की यदि हम लोग बात करते हैं तो बुरुडी झील ये आप लोग का घाटशिला में अवस्थित है। पालना झील की बात करते हैं, ये खरसावां में अवस्थित है। तोपचाची झील जो कि धनबाद में अवस्थित है। ये कुछ इंपॉर्टेंट झील है, आप लोग याद कीजिएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड में छोटा नागपुर टेनेंसी कानून किस वर्ष लाया गया? मीन्स सीएनटी एक्ट। और सीएनटी एक्ट है ये आप लोग का 1908 ईस्वी में लाया गया, 1908 ईस्वी में। और इस समय जो गवर्नर जनरल थे वो थे आप लोग के लॉर्ड मियो, गवर्नर जनरल थे लॉर्ड मियो। इसके दौरान यदि हम लोग इस अधिनियम के तहत बात करते हैं तो अध्याय और एक हम लोग का देखने को मिलता है धाराएं, एक अध्याय और एक धारा। धाराएं की यदि हम लोग बात पहले अध्याय की बात करते हैं तो 19 अध्याय थे और धाराएं की बात करते हैं तो 271 धाराएं, 19 अध्याय और 271 धाराएं। ये चीज़ यहाँ पे आप लोग का इम्पोर्टेंट हो गया। और ये जो छोटा नागपुर टेनेंसी कानून अधिनियम है, इसके लिए जो ब्लू प्रिंट वो तैयार किया गया था वो John H Hoffman, John H Hoffman के द्वारा ये ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था। एक तो सीएनटी एक्ट हो जाता है, एक्ट आप लोगों को एक एक्सपेक्टी एक्ट आता जाता है, यानी कि ये आ जाता है संथाल परगना टेनेंसी एक्ट, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम। और ये आप लोग को लाया गया था उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में, जिस समय गवर्नर जनरल थे राजगोपालाचारी। और यहाँ पे अध्याय की बात करते हैं तो वो संख्या 9 थी और धाराएं की संख्या बात करते हैं तो 72 थी। बस ये चीज़ C N T S P T से आप लोग याद रखिएगा, ये ईस्वी आप लोग के लिए इम्पोर्टेंट है। अगला प्रश्न है, झारखंड के वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष कौन है? झारखंड के वर्तमान जो विधानसभा अध्यक्ष है वो है रविंद्रनाथ महतो। और ये जितने प्रश्न हैं ये किसी न किसी जिला में पूछा गया है, किसी जिला में एक ही प्रश्न दो तीन जिला में बार पूछ जा चुका है। अगला प्रश्न है, देखिए, गंगा नदी झारखंड की किस जिले में बहती है? तो गंगा नदी झारखंड का सिर्फ एकमात्र जिला है, वो है साहेबगंज जिला। और गंगा नदी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न और आप लोगों का पूछा जाता है, झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन झारखंड राज्य गंगा नदी प्राधिकरण ये जो गठन है इसका गठन किया गया था 20 फरवरी 2009 ईस्वी में केंद्र सरकार के तरफ से। और इसका जो मुख्यालय है वो आप लोग का मुख्यालय रांची में है। कहाँ पे है इसका मुख्यालय? रांची में। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य गठन के समय कितने जिले थे? झारखंड राज्य गठन के समय जिलों की संख्या 18 थी, वर्तमान समय में इसकी संख्या 24 है। यहाँ पे प्रमंडल की संख्या बात करते हैं गठन के समय तो 4 थे, वर्तमान समय में इसकी संख्या 5 है। वहीं दूसरी ओर बात करते हैं तो 200 प्रखंड की संख्या उस समय 210, कहीं पे आप लोग को 212 देखने को मिलेगा। वर्तमान समय में इसकी संख्या दो सौ चौंसठ है। तो ये कुछ है जो कि आप लोग यहाँ पे याद कीजिएगा। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड के किस स्थान पर एंग्लो इंडियन समुदाय के लोग रहते हैं? ये झारखंड के साथ साथ विश्व का एकमात्र जगह है, वो है मैक्सुलकीगंज। अगला प्रश्न है, कोयला खान के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र। देखिए खनिज वो तो पता ही है, झारखंड जो कि खनिज के लिए ही प्रसिद्ध है। तो मेन मेन जो खनिज हैं वो कहाँ से हैं उसका स्थान याद कर लेना। और ये बहुत सारा जिला में पूछा गया, वो चीज़ अभी हम लोग आगे भी देखेंगे। तो कोयला खनन के लिए प्रचलित है वो है हमारा कर्णपुरा। यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा और इसे डिफाइन करते हैं। मुरी की बात करते हैं तो मुरी ये रांची अल्युमिनियम के लिए प्रसिद्ध है। जादूगोड़ा बात करते हैं तो ये आप लोगों का यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। और चीज़ हम लोग चलिए बात कर लेते हैं, जैसे तांबा, तो तांबा के लिए घाटशिला हो गया, मुसाबनी हो गया, सुरदा हो गया, राखा हो गया, धोबनी हो गया, ये आप लोगों का तांबा के लिए प्रसिद्ध है। ग्रेफाइट के लिए पलामू प्रसिद्ध है, ग्रेनाइट के लिए टुपुदाना प्रचलित है और कायनाइट के लिए कायनाइट के लिए लिप्सा बुरु और क्रोमाइट के लिए क्रोमाइट के लिए जोजो हातू, बॉक्साइट नगरी जो कि लोहरदगा जिले को कहा जाता है। तो ये चीज़ आप लोग चलिए हम लोग यहाँ पे लिख के एक बार स्पष्ट कर लेते हैं। देखिए क्रोमाइट, क्रोमाइट के लिए क्या चीज़ हो जाएगा? जोजो हातू। क्रोमाइट के लिए जोजो हातू एक प्रचलित जगह है। ये कायनाइट, ये दोनों में काफ़ी वो चीज़ याद करने में थोड़ा मशक्क़त होती है, इसलिए एक जगह लिखेंगे। कायनाइट का ये हमारा लिप्सा बुरु हो गया, लिप्सा बुरु हो गया कायनाइट के लिए। तांबा के लिए प्रचलित जगह आप लोग याद रखिएगा घाटशिला, तांबा के लिए ये घाटशिला याद रखिएगा। और हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं एक चीज़, ग्रेफाइट। ग्रेफाइट के लिए आप लोग पलामू को याद कर लीजिएगा।
ग्रेफाइट पलामू, ये चीज़ हो गया। और एक ग्रेनाइट, एक ग्रेफाइट हो जाता है, एक ग्रेनाइट हो जाता है। ग्रेनाइट के लिए आप लोग टूपू दाना याद रख लीजिएगा, टूपू दाना। और ये बॉक्साइट के लिए आप लोग याद रख लीजिएगा, बॉक्साइट के लिए लोहरदगा। बस ये कुछ इम्पोर्टेंट है आप लोगों का, वो चीज़ याद रखिएगा जो अभी आप लोग को बताया गया। अगला प्रश्न है, मैथन जल विद्युत केंद्र झारखंड के किस जिले में स्थित है? मैथन, तो मैथन ये आप लोग का धनबाद में अवस्थित है। पंचेत ये भी आप लोग का धनबाद में अवस्थित है। मैथन और पंचेत दोनों धनबाद में अवस्थित है। और बात करते हैं यदि हम लोग तिलैया की, तो तिलैया ये आप लोग का कोडरमा में अवस्थित है। तिलैया कहाँ पे अवस्थित है? कोडरमा में, तिलैया कोडरमा में। और तिलैया जो जल विद्युत केंद्र है वो उन्नीस सौ तिरपन में, ये मैथन जो है विद्युत केंद्र ये तो आप लोग का संतावन का है, बट मैथन बांध की बात करते हैं ये आप लोग का उन्नीस सौ अंठावन का है। इसी प्रकार हम लोग बात करते हैं कोनार, कोनार, कोनार ये आप लोग का हजारीबाग में हो जाता है। कोनार, कोनार हो जाता है हजारीबाग में। एक है बाली पहाड़ी, तो ये आप लोग का गिरिडीह में है। अगला प्रश्न है, 1855 में अंग्रेजों के विरुद्ध कहाँ विद्रोह हुआ था? 1855-56 ईस्वी ये संथाल विद्रोह की घटना है, संथाल परगना में जो कि आप लोग को घटित हुआ था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हम लोग, संविधान सभा में झारखंड से कौन थे? तो संविधान सभा में झारखंड के एकमात्र थे वो थे जयपाल सिंह मुंडा। जयपाल सिंह मुंडा जिन्हें मरांग गोमके के नाम से जाने जाते हैं, मरांग गोमके के नाम से जाने जाते हैं। और इसका जो ये है वो हॉकी खेल से संबंधित रखते हैं। भारत जो पहला ओलंपिक 1928 ईस्वी में जो स्वर्ण पदक जीता था, उस समय ये कप्तान के बतौर वहाँ पे हॉकी टीम से वो मेंबर खिलाड़ी खेल रहे थे जयपाल सिंह मुंडा। अगला प्रश्न है झारखंड राज्य का राजकीय पुष्प। और हाँ, ये जो प्रतीक चिन्ह है राजकीय पुष्प हो गया, राजकीय आपका वृक्ष हो गया, राजकीय पशु हो गया, राजकीय नृत्य हो गया, यहाँ से भी भर भर के प्रश्न आप लोग के पूछे जा रहे हैं। तो झारखंड राज्य का जो राजकीय पुष्प हो गया वो आप लोग का पलाश हो गया, राजकीय पुष्प पलाश। राजकीय पक्षी मोर, राजकीय वृक्ष साल का वृक्ष, राजकीय नृत्य छऊ नृत्य जो कि सरायकेला में आप लोग का वो चीज़ प्रचलित है। देखिए एक चीज़ हम लोग वहाँ पे पढ़े थे अभी जस्ट कोयला के लिए कर्णपुरा, और यहाँ पे देखिए जादूगोड़ा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है, प्रश्न पूछ दिया गया है ये भी। तो जादूगोड़ा किसके लिए है? यूरेनियम के लिए। बॉक्साइट के लिए क्या चीज़ पढ़े थे? तो बॉक्साइट के लिए हम लोग लोहरदगा को पढ़े थे।
बॉक्साइट के लिए लोहरदगा को। और हाँ, ये जो पर्व त्यौहार जैसे करम हो गया, सरहुल हो गया, सोहराय हो गया, टीसू हो गया, मंडा हो गया, ये कब कब किस माह में मनाया जाता है, यहाँ से भी प्रश्न आप लोग के पूछे जा रहे हैं। तो कर्मा त्यौहार, करम त्यौहार, जो कर्मा त्यौहार है करम, जो कि हाल में अभी आप लोग का हुआ, हाल नहीं दो तीन मंथ हो गया है। तो कर्मा पर्व ये कब मनाया जाता है? तो ये भादो एकादशी के इंजोरिया रात को मनाया जाता है। पूस में क्या से मनाया जाता है? तो टूसू पर्व आप देखे होंगे, ये रामगढ़ इलाके में मनाया जाता है, जो कि एक खिलौना के जैसा वो चीज़ बनाया जाता है दामोदर नदी के जो भी किनारे हैं उस क्षेत्र में। तो टूसू पर्व पूस महीना में। और चैत में क्या? तो चैत में जो झारखंड का सबसे आदिवासियों का सबसे इम्पोर्टेंट पर्व है सरहुल, और फूलों का त्यौहार के नाम से इसे जाना जाता है सरहुल पर्व को। फूलों का त्यौहार इसलिए क्योंकि जब गर्मियों में आप लोग देखते होंगे ये मार्च अप्रैल का मंथ में जो नए पत्ते आते हैं साल के वृक्ष में और जो फूल आता है वो फूल का इसमें पूजा की जाती है सरहुल। सोहराय पर्व कब मनाया जाता है? तो सोहराय जो कि अभी आप दीपावली देख रहे हैं, इसी में सोहराय पर्व, सोहराय ये अमावस्या रात में आप लोग को कार्तिक में मनाया जाता है। कब? जो आप लोगों का ये चीज़ है, कार्तिक अभी माह चल रहा है तो कार्तिक में ही आप लोगों का सोहराय पर्व मनाया जाता है। ये कुछ पर्व है आप लोग को याद रखना है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, झारखंड के वर्तमान राज्यपाल कौन है? झारखंड के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो झारखंड के जो वर्तमान राज्यपाल है वो है संतोष कुमार गंगवार। ये भी तीन चार जिला में पूछा गया है और वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं वो भी। और चुनाव का समय है तो इसलिए लोकसभा राज्यसभा याद रखिएगा। झारखंड अंतर्गत लोकसभा और राज्यसभा की सीटें, लोकसभा में चौदह सीट और राज्यसभा में छः सीट, लोकसभा में चौदह राज्यसभा में छः। देखिए जयपाल सिंह मुंडा इम्पोर्टेंट व्यक्ति हैं, इनसे जुड़ा हुआ भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एक वहाँ पे पूछा गया, एक यहाँ पे देखिए, जयपाल सिंह मुंडा के नेतृत्व में किस खेल में ओलंपिक का स्वर्ण पदक जीते थे? अभी हम लोग जिक्र किए हैं हॉकी खेल में। अगला प्रश्न है, राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर है? सूर्य मंदिर जो कि प्रचलित है रांची का बुंडू में अवस्थित है ये आप लोग का। झारखंड राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री, तो झारखंड राज्य के जो वर्तमान मुख्यमंत्री है वो हेमंत सोरेन है। हेमंत सोरेन झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री जो कि तेरहवें नंबर के हैं। प्रश्न में पूछा जाएगा बारहवें नंबर के कौन मुख्यमंत्री थे, तो बारहवें नंबर के चंपई सोरेन मुख्यमंत्री थे। झारखंड राज्य की राजधानी कौन सी है? देखिए झारखंड राज्य का जो राजधानी है वो है रांची। रांची झारखंड की उप राजधानी है दुमका। देखिए प्रश्न तो बेसिक बेसिक ही पूछे जा रहे हैं, जो लगातार पढ़ रहे हैं उनके लिए ये बहुत ही आसान प्रश्न है।
बट जो कभी नहीं देखे क्या प्रश्न है, पढ़ना है नहीं पढ़ना है, तो उसके लिए थोड़ा डिफ़िकल्टीज प्रश्न होंगे। बट जिनके लिए आसान प्रश्न लग रहे हैं, आपको इसका उसी प्रकार आप लोगों को इसको हल्के में नहीं लेना है, अन्यथा आप एग्ज़ाम में बैठे होंगे, कई सारे एग्ज़ाम में आप देखते होंगे जो आसान प्रश्न रहता है वही चीज़ हम लोग गलत करके आ जाते हैं, और जो थोड़ा कठिन प्रश्न रहता है उसी चीज़ को हम लोग बना के आ जाते हैं। ये कई बार होते हैं विद्यार्थियों के साथ में। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य का गठन किस राज्य से अलग करके किया गया था? तो झारखंड राज्य का जो गठन है वो बिहार राज्य से अलग करके गठित किया गया था पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में, बिहार के छियालीस प्रतिशत भूभाग को काट करके। अगला प्रश्न है, महेंद्र सिंह धोनी किस खेल से संबंधित रखते हैं? ये भी आप लोगों के एक समझिए कि ये प्रख्यात व्यक्ति पर्सन जो कि झारखंड से संबंध है, इनसे भी रिलेटेड प्रश्न पूछे जा रहे हैं। महेंद्र सिंह धोनी, इनका खेल क्रिकेट है, ये क्रिकेट खेल से संबंध रखते हैं। महेंद्र सिंह धोनी को माही के नाम से जाना जाता है और कैप्टन कूल के नाम से भी जाना जाता है। ईस्वी याद रखिएगा 2007 ईस्वी, 2009 ईस्वी, 2018 ईस्वी। ईस्वी क्या है? तो 2007 ईस्वी में आप लोगों का राजीव गांधी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए जा चुके हैं महेंद्र सिंह धोनी। 2009 ईस्वी में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी नवाजा गया है, पद्मश्री पुरस्कार। और 2018 ईस्वी में पद्म भूषण से भी ये नवाजे जा चुके हैं, पद्म भूषण। तो ये तीनों पुरस्कार याद रखिएगा, राजीव गांधी 2007 में, पद्मश्री 2009 में, 2018 में पद्म भूषण। झारखंड के पहले मुख्यमंत्री, देखिए पहले मुख्यमंत्री वो तो थे बाबूलाल मरांडी, और जो पहले राज्यपाल वो प्रभात कुमार। तो ये भी प्रश्न के रूप में आप लोग को यहाँ पे पूछा गया है। देखिए कई सारे लोगों को थोड़ा आसान लग रहा होगा, लेकिन इस एग्जाम के लिए आप लोग को समझना पड़ेगा कि क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं, और वही चीज़ यहाँ पे इसीलिए वही चीज़ बताने के लिए ही उसी उद्देश्य के साथ ये Previous Question आप लोग के साथ में वो चीज़ दिए जा रहे हैं, ताकि आप उस चीज़ को खुद से अपने आप से उस चीज़ को एनालिसिस कीजिए कि वाकई में प्रश्न पूछे जा रहे हैं कैसे। सो टूसू त्यौहार, देखिए टूसू त्यौहार यहाँ पे पूछ दिया गया है। अरे इसी टूसू त्यौहार के विषय में हम लोग पहले जिक्र कर चुके हैं। तो टूसू पर्व है ये आप लोग को पूस महीना में, और ये यहाँ पे और तो नहीं है इम्पोर्टेंट, ये फागुन, ये तो आपका होली ये सब बोला इम्पोर्टेंट नहीं है होली ये सब। अगला प्रश्न है, भगवान बिरसा मुंडा जयंती कब मनाई जाती है? बिरसा मुंडा जयंती जिस दिन इनका जन्म हुआ था, जन्म कब हुआ था? पंद्रह नवंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। तो यहाँ पे सिर्फ डेट और मंथ है, तो पंद्रह नवंबर सिर्फ आंसर हो जाएगा। झारखंड के किस आदिवासी नेता को पहली बार पहली बार मीन सबसे पहले आदिवासी नेता जिनको सबसे पहले पद्मश्री से सम्मानित किए गए हैं, तो वो है हमारे जुएल लकड़ा। कौन? जुएल लकड़ा। इनको उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में ही पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनमें से कौन से परमवीर चक्र विजेता झारखंड से है? और ये एकमात्र पर्सन है परमवीर चक्र विजेता, ये है अल्बर्ट एक्का, जो कि गुमला से संबंधित रखते हैं आप लोगों की। ये हो गया आप लोगों का उन, ये अल्बर्ट एक्का बात करते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में जो कारगिल युद्ध हुआ था वहाँ पे शहीद हुए थे और इनको ये परमवीर चक्र उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में दिया गया था। यदि हम लोग यहीं पे देखिए, एक तो परमवीर चक्र जो कि एकमात्र व्यक्ति झारखंड की है, और एक अशोक चक्र भी आप लोग याद रखिएगा कि अशोक चक्र सबसे पहले किनको दिया गया था, तो रणधीर वर्मा को। ये आने वाले किसी भी जिला में प्रश्न के रूप में आप लोग देखे जा सकती हैं। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री दाल भात योजना के तहत एक दिन में जो आप लोग को भोजन उपलब्ध कराया जाता है वो कितना रुपया में उपलब्ध कराया जाता है, तो पाँच रुपया में वो चीज़ कराया जाता है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस महापुरुष को धरती आबा के नाम से भी जाना जाता है? देखिए उपनाम, और ये धरती आबा जैसे हम लोग कुछ पर्सन नाम याद रखते हैं, यहाँ पे देखिए बिरसा मुंडा हो गए, जयपाल सिंह मुंडा हो गए, जयपाल सिंह मुंडा हो गए, अल्बर्ट एक्का हो गए, महेंद्र सिंह धोनी होंगे। तो इन सारे जो व्यक्तियों का नाम है इनसे रिलेटेड आप लोग याद कर लीजिएगा, बार बार देखने को मिलेंगे। और ये जो धरती आबा के नाम से कौन जाने जाते हैं? बिरसा मुंडा। ये भी प्रश्न पूछा गया है आप लोगों का कि मरांग गोमके के नाम से कौन जाने जाते हैं, तो जयपाल सिंह मुंडा मरांग गोमके के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा परमंडल झारखंड में नहीं है? परमंडल जो कि झारखंड में नहीं है, तो हम लोग मगध देख पा रहे हैं, ये झारखंड में नहीं है। अब परमंडल बात करते हैं तो झारखंड राज्य गठन के समय चार, वर्तमान में पाँच। कई जगह आपको ये प्रश्न के रूप में देखा गया है कि इस परमंडल में कितने जिले अवस्थित हैं, तो सर्वाधिक जिला वाला परमंडल कौन सा है? उत्तरी छोटा नागपुर परमंडल, जिसमें कि सात जिले हैं। Then after Santhal Pargana, जिसमें कि छः जिले हैं। फिर आप लोग का आ जाता है दक्षिणी छोटा नागपुर, जिसमें कि पाँच जिले हैं। और एक आ जाता है आप लोग का कोल्हान और पलामू, इसमें आप लोग के तीन तीन जिले हैं। तो ये परमंडल में कितने जिले अवस्थित है, ये भी प्रश्न पूछा गया है। दो हज़ार ग्यारह के अनुसार इनमें से कौन से जिले की जनसंख्या सबसे कम है? जिले की जनसंख्या सबसे कम है तो लोहरदगा में जनसंख्या सबसे कम है। और सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला वो हमारा रांची जिला है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला रांची जिला।
इनमें से कौन सी प्रसिद्ध चित्रकला झारखंड में बनाई जाती है? चित्रकला जो कि झारखंड में बनाई जाती है वो है सोहराय चित्रकला। मधुबनी कहाँ का है? ये हमारा बिहार का है। सोहराय हो गया, जादू पेटिया हो गया, ये सारे हमारे कहाँ पे है? ये झारखंड के। झारखंड में वर्तमान में कितने जिले हैं? तो गठन के समय तो अठारह जिला था और अभी वर्तमान में इसकी संख्या चौबीस है, वर्तमान में चौबीस है। एक आप लोग देखिएगा अनुमंडल भी पूछा जाता है। झारखंड राज्य गठन के समय अनुमंडल की संख्या तैंतीस थी और वर्तमान समय में इसकी संख्या पैंतालीस है। अगला प्रश्न है झारखंड मुख्यमंत्री सॉरी झारखंड मुख्यमंत्री ये आप लोगों का मैया सम्मान योजना, झारखंड मुख्यमंत्री अंतर्गत मैया सम्मान योजना यहाँ पे क्वेश्चन में छूट गया है, मैया सम्मान योजना इंक्लूड कर लीजिएगा। तो झारखंड मुख्यमंत्री के समक्ष जो अभी वर्तमान में मैया सम्मान योजना है, इसके लिए उम्र की गणना कितना से कितना किया जा रहा है? तो अठारह से पचास वर्ष। और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है, मैया सम्मान योजना में मंथली कितना दिया जा रहा है, वार्षिक में कितना दिया जा रहा है, उम्र क्या है। आयुष्मान योजना के तहत अधिकतम कितने राशि का कैशलेस इलाज कराया जा सकता है? आयुष्मान योजना ये आप लोग का पाँच लाख, ये शायद आप लोग का दो हज़ार अठारह ईस्वी से ही स्टार्ट हुआ है, तो ये पाँच लाख आप लोगों के तहत किया जा रहा है। झारखंड का राजकीय नृत्य क्या है? झारखंड का जो राजकीय नृत्य की यदि हम लोग बात करते हैं तो वो है छऊ नृत्य। झारखंड का राजकीय नृत्य छऊ नृत्य। राजकीय पशु हाथी पशु, राजकीय पशु हाथी। ये देखिए, ये यहाँ पे दोनों प्रश्न पूछ दिया गया। इससे पहले हम लोगों ने देखा राजकीय पुष्प, तो राजकीय पुष्प पलाश है। एक प्रश्न और पूछा गया राजकीय पक्षी, तो मोर पूछा गया है। टांगीनाथ धाम झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? टांगीनाथ ये आप लोग का गुमला में अवस्थित है, टांगीनाथ गुमला में। बॉक्साइट नगरी, देखिए बॉक्साइट वाला पूछ दिया गया, इससे पहले कोयला जादूगोड़ा पूछा गया, यहाँ पे बॉक्साइट वाला पूछ दिया गया। तो बॉक्साइट नगरी के नापने से ये आप लोग का लोहरदगा में। अगला प्रश्न है झारखंड में मंदिरों का गांव किसे कहा जाता है? मंदिरों का गांव मलूटी को और मंदिरों का शहर देवघर को। तो जितने भी उपनाम है, चाहे व्यक्ति का उपनाम चाहे स्थान का उपनाम, ये वाला सेक्शन आप लोग देख लीजिएगा। झारखंड में परमंडलों की संख्या कितनी है? परमंडल की संख्या कितनी है? तो पाँच परमंडल हैं। झारखंड के किस जिला में बासुकीनाथ मंदिर है? बासुकीनाथ, बासुकीनाथ ये आप लोग का दुमका में, दुमका में बाबा वैद्यनाथ धाम ये आप लोग का देवघर में। आप सुने होंगे अक्सर अगल बगल के लोग यदि देवघर सावन माह में जाते होंगे तो देवघर के बाद वो उसी मार्ग पर आप लोग का बासुकीनाथ धाम है, तो वहाँ पे भी वो चीज़ जाना अनिवार्य मानते हैं। हमें तो मौका नहीं मिला है जाने का, बट कोशिश रहेगी कि जाना चाहिए वहाँ पे, बहुत ही अच्छा एक धार्मिक स्थल है।
ये बासुकीनाथ की हो गई, दुमका में आप लोगों का अवस्थित है। अगला प्रश्न है, तिलैया डैम किस नदी पर है? तिलैया डैम किस नदी पर है? तिलैया, तो तिलैया की बात करते हैं, ये बेसिकली है कहाँ? तो ये आप लोगों का कोडरमा में है। और किस नदी पर? तो बराकर नदी पर है। झारखंड में कुल विधानसभा की कितनी सीटें हैं? देखिए तीनों सीट पूछ दिया गया, लोकसभा, राज्यसभा इससे पहले हम लोगों ने देखा, अब यहाँ पे आप लोग का विधानसभा पूछ दिया गया है। तो वर्तमान समय में जो विधानसभा चुनाव हो रहा है इक्यासी सीटों पर हो रहा है। इनमें से किसे मरांग गोमके के नाम से जाना जाता है? देखिए उपनाम पूछ दिया गया, तो मरांग गोमके के नाम से जयपाल सिंह मुंडा को जाना जाता है। धरती आबा, धरती आबा के नाम से बिरसा मुंडा को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पारसनाथ पहाड़ किस जिला में अवस्थित है? पारसनाथ पहाड़ किस जिला में अवस्थित है? पारसनाथ पहाड़ की यदि हम लोग बात करते हैं, आप लोग का गिरिडीह में अवस्थित है। पारसनाथ पहाड़ गिरिडीह में अवस्थित है। और पारसनाथ पहाड़ से भी जुड़ा हुआ बहुत सारा प्रश्न पूछा गया है। पारसनाथ पहाड़ सबसे पहले गिरिडीह जिला में अवस्थित है। इसकी ऊंचाई तो तेरह सौ पैंसठ मीटर चौवालीस अस्सी फीट। जैन धर्म, जैन धर्म के लिए तीर्थस्थलों के लिए ये चीज़ काफ़ी प्रचलित है आप लोगों का। तो ये प्रश्न के बतौर पूछे जा चुके हैं कि किस समुदाय के लिए काफ़ी प्रचलित माना जाता है, तो जैन समुदाय के लिए। अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली झारखंड की पहली महिला कौन है? तो माउंट एवरेस्ट जो पर्वतारोही झारखंड की है वो है प्रेमलता अग्रवाल। यहाँ पे हम लोग नाम देख रहे हैं अरुणा मिश्रा का। तो अरुणा मिश्रा ये झारखंड की आप लोगों का मुक्केबाजी से संबंध रखने वाली है। देखिए यहाँ पे देखिए राजकीय पक्षी से प्रश्न पूछा जा चुका है। राजकीय पक्षी झारखंड का वो है मोर। तो इस प्रकार हम लोगों ने यहाँ पे पचास क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया। और भी आगे प्रश्न है, बट थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं, थोड़ा सा बेसिक, जिससे कि आप लोग के भी अंदर में वो चीज़ एनर्जी ऊर्जा आ सके। अभी के समय में आपको अपने आप पर, अपने ऊपर पर शिक्षा और संस्कार दोनों पे काम करना है। चूँकि शिक्षा और संस्कार जीवन के वो दो मूल मंत्र है। शिक्षा जो कभी आप लोगों को झुकने नहीं देगी और संस्कार जो कभी आप लोगों को गिरने नहीं देंगे। तो ये दोनों मूल मंत्र को आप लोग याद रखिएगा, शिक्षा और संस्कार दोनों को साथ में आप लोग को लेकर के चलना है। और ये अभी जिस समय है आप लोग इस चीज़ को अपॉर्चुनिटी समझिए, गोल्डन अपॉर्चुनिटी समझिए कि अभी ये समय आप लोग को तैयारी करने का, शांतिपूर्ण तरीके से सिर्फ तैयारी करना है। बहुत सारे लोग हैं जो कि इस सिचुएशन में पीछे हट गए हैं, रास्ता बदल लिए हैं। तो आप लोगों को निरंतर प्रयास और आगे बढ़ते रहना है। देखते होंगे जब तक ये बरसात का मौसम में जो बाढ़ आता है, नदी के इस तरीके से नदी का बहाव होता है, इसके किनारे जो पेड़ होते हैं, पेड़ अक्सर देखते होंगे जिनके जड़ों में उतने मजबूत नहीं हैं, वो जो पौधा है वो नदी के साथ ही बहा चला जाता है। बट जो अपने ऊपर काम करता है, जो मेहनत कसक्कत मेहनत करता है, जड़ों को वो दूर तक फैलाता है। भीगे बरसात में भी आप देखिएगा कितनों ही नदी का वो बहाव आता है, वो पेड़ हमेशा खिला रहता है। और आखिरकार जब बरसात का भी मौसम रहता है तो वो तो पूरा सीजन रहता नहीं है, दो तीन मंथ का ही, दो तीन मंथ भी छोड़िए, ये जो बहाव वाला है ये सप्ताह में एक आध दो दिन हो जाता है। जब यही चीज़ ठंडा का दिन आ गया, अभी जैसे आ रहा है ठंडा का दिन, बरसात गर्मी का दिन आ गया, तो जो पौधे बह गए वो क्या यहाँ पे खिल सकते हैं? वो तो बह गए ऑलरेडी, क्योंकि उनके जड़ें कमज़ोर थी। और जिनका जड़ मजबूत था वो देखिए बरसात हो, गर्मी हो, ठंडा का मौसम हो, वसंत ऋतु हो, यहाँ पे पूरा कैसे खिला हुआ है, वो अभी भी खड़ा है। तो आप लोगों को इस पेड़ के जैसा रहना है। और अभी जो सिचुएशन है वो समझिए कि बरसात वाला सिचुएशन, जो कि वैकेंसी नहीं आ रहा है झारखंड में, वो बरसात का सीज़न है। तो इस बरसात के सीज़न में और इस सिचुएशन में जो अपने आप को बनाए रखेगा, जो अपने आप को खड़ा रखेगा, आखिरकार वो आने वाला समय में जो सिचुएशन समय होगा, आने वाले समय में जो ठंडा और गर्मी का मौसम होगा, मीन्स आप इस चीज़ को समझिए, जो आने वाला समय होगा 2025-26 का, निश्चित रूप से आप लोगों को वहाँ पे वैकेंसियाँ ज़रूर देखने को मिलेंगी। और अभी आप खड़े रहते हैं तो उस समय भी आप लोग वहाँ पे खिलिएगा। बस इस सिचुएशन में बहाव के साथ आप लोगों को बहना नहीं है। भले यहाँ पे थोड़ा सा डिमोटिवेशन आप लोग को लगेंगे, लोग आप लोग को ताने मारेंगे, बट उन सारी चीज़ों को सुनना है और इग्नोर करना है। अन्यथा देखिए गुस्सा एक ऐसा चीज़ है जो कि मनुष्य को ले डूबता है। और एक चीज़ आप लोग इस चीज़ को ठानिए, चाहे आप जिस भी स्थिति में हैं, चाहे जिस भी परिस्थिति में हैं, जो आप लोग अपने घर परिवार फैमिली के जो वारिस है, आप लोग आप ही लोगों को सारे परिवार को आगे लेकर के चलना है। को आपके लिए आपके परिवार को दो वक्त का खाना, ये यहाँ दो वक्त छोड़िए, एक वक्त का खाना भी आपके परिवार को कोई दूसरा व्यक्ति नहीं दे देगा। भले देखिए उस समय और सिचुएशन को आप लोग को खुद झेलना पड़ेगा, आपका शरीर उस सिचुएशन को और उस फैमिली के साथ बढ़ेगा। लोगों का क्या कहा, लोगों तो कह के निकल जाएंगे, उनका क्या काम। वो इसीलिए कहते हैं ताकि आप उस रास्ता को छोड़ दीजिए और वो आप भी उन्हीं के साथ में मिल जाइए।
उनका उद्देश्य मकसद कहीं ना कहीं एक यही रहता है कि भला बुरा वो आप लोगों को सुना देंगे ताकि आप भी पढ़ना लिखना छोड़ दीजिए, तैयारी छोड़ दीजिए और आप भी उसके साथ में काम करने चल जाइए। काम कीजिएगा, मजदूरी कीजिएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा दिन में कितना कमा सकते हैं, पाँच सौ छः सौ कमा सकते हैं दिन में। लेकिन आप समझिए कि जब आप अभी अपने ऊपर काम कीजिएगा, थोड़ा सा बस एक दो वर्ष का बात है, आप थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, निश्चिंत जो समय और सिचुएशन जो आप लोगों ने ठान रखा है कि दिशा और दशा, वो चीज़ दोनों बदलेगी। बस आप लोगों को थोड़ा सा धैर्य रखना है। चलिए अब हम लोग प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं, बातें थोड़ी काफ़ी हो चुकी है। अगला प्रश्न देखिए आप लोगों का है, क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला का नाम क्या है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी सिंहभूम और सबसे छोटा जिला वो है आप लोगों का सबसे छोटा जिला रामगढ़ जिला, और जो कि सबसे बाद में बना भी जिला रामगढ़ जिला है। झारखंड राज्य में छोटा नागपुर की रानी के उपनाम से, देखिए स्थान का उपनाम पूछा गया तो स्थान और व्यक्ति दोनों का उपनाम आप लोग याद रख कर लीजिएगा। छोटा नागपुर की रानी के उपनाम से नेतरहाट को जाना जाता है। सोहराय और कोहबर क्या है? तो ये दोनों एक प्रकार के चित्रकारी है जो कि झारखंड का चित्रकला है। सरहुल पर्व, देखिए सरहुल पर्व यहाँ पे आप लोगों को पूछ दिया गया है, वो हाँ सो सोहराय तो हो गया, सरहुल पर्व। अब सरहुल पर्व कब मनाया जाता है? तो ये चैत माह के तृतीय शुक्ल पक्ष को सरहुल पर्व आप लोगों का मनाया जाता है। दिवाली के दूसरे दिन, देखिए सरहुल और सोहराय यहीं पे आ गया। दिवाली के दूसरे दिन क्या चीज़ मनाया जाता है? सोहराय पर्व मनाया जाता है। बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? देखिए ये चीज़ हम लोग पहले पढ़े थे, अभी यहाँ क्वेश्चन के बतौर पूछा जा चुका है। तो बिरसा मुंडा का जन्म है वो पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था। बिरसा मुंडा का जन्म स्थली, तो इनका जन्म वो उलिहातू, जो कि अभी आप लोग का खूंटी जिला में है, उलिहातू गांव में हुआ था। अगला प्रश्न है बिरसा उलगुलान का केंद्र, तो इनका उलगुलान का केंद्र था वो डुम्बारी बुरु पहाड़ी था। पारसनाथ पहाड़ी किस समुदाय के लिए धार्मिक महत्व है? अभी देखिए जिला पूछा गया था गिरिडीह में, अब यहाँ पे किस समुदाय के लिए, तो जैन समुदाय के लिए। झारखंड के प्रथम राज्यपाल, देखिए प्रथम मुख्यमंत्री वहाँ पे हम लोग देखें, यहाँ पे प्रथम राज्यपाल पूछा गया है तो प्रभात कुमार हो गया। पर्यटन स्थल नेतरहाट किस जिले में अवस्थित है? नेतरहाट जो छोटा नागपुर की रानी के नाम से जाना जाता है, लातेहार जिला में अवस्थित है आप लोग का।
वरुण आरोन, तो वरुण एरोन ये क्या है? ये भी आप लोग का झारखंड के क्रिकेट खिलाड़ी से संबंध रखते हैं। मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम, मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम ये तो आप लोगों का बोकारो में है, लेकिन मोहन आहूजा स्टेडियम, जैसे आहूजा, आहूजा का नाम सुनते होंगे दिमाग में थोड़ा सा वो चीज़ क्रिएट होता होगा कि ये जाहिर सी बात है कोई कंपनी होगा, और कंपनी वाला इलाका कहाँ पे है, कारखाना वाला इलाका तो जमशेदपुर। तो मोहन आहूजा स्टेडियम जमशेदपुर में है, लेकिन मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम बोकारो में है। झारखंड का सबसे नया जिला, झारखंड का सबसे नया जिला अभी जिक्र किए रामगढ़ जिला, जो कि सबसे नया है। और सबसे पुराना की बात करते हैं तो वो हजारीबाग 1834 में, और ये रामगढ़ कब का है? 2007 ईस्वी का। अगला प्रश्न है मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में देखिए प्रति वर्ष, यहाँ पे क्वेश्चन देखिएगा, अन्यथा आप ये टिक मत कर दीजिएगा प्रति महीना, महीना में 1000 दे रहा है तो यहाँ टिक करके निकलिए। प्रति वर्ष जो अभी 1000 रुपये के मुताबिक ये वार्षिक में बारह हज़ार पच्चीस सौ रुपया तो अभी वो चीज़ किया गया है, बट अभी तक दिया नहीं गया है। अब देखिए क्या होता है आगे का। जनजातीय हिजला मेला, हिजला मेला, हिजला मेला, हिजला मेला आप लोगों का ये कहाँ पे लगता है? दुमका में। हिजला मेला दुमका में। अगला प्रश्न है झारखंड में सबसे नया जिला कौन सा है? झारखंड का सबसे जो नहीं, झारखंड में एकमात्र एम्स किस जिले में है? एम्स, तो झारखंड का एकमात्र जहाँ पे एम्स है वो है आप लोग का देवघर में। कहाँ पे? देवघर में। झारखंड की सबसे बड़ी नदी, देखिए झारखंड का सबसे बड़ी नदी, सबसे लंबी नदी, सबसे प्रदूषित नदी दामोदर नदी। दुमका में मसानजोर बांध किस नदी पर है? मसानजोर बांध तो ये मयूराक्षी नदी में है। कनाडा देश के सहयोग से बनाया गया था, इस वजह से कनाडा बांध के नाम से भी जाना जाता है। और इस मसानजोर बांध का जो निर्माण है वो आप लोगों का 1955 ईस्वी में किया गया। लोध जलप्रपात, तो लोध जलप्रपात ये आप लोग का लातेहार जिला में, जहाँ पे नेतरहाट है। झारखंड का राजकीय खेल, झारखंड का राजकीय खेल, राजकीय खेल हॉकी, झारखंड का राजकीय खेल हॉकी है। झारखंड में छिन्नमस्तिके देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? छिन्नमस्तिके मंदिर तो ये रामगढ़ में अवस्थित है।
संथाल परगना में कुल कितने जिले हैं? देखिए परमंडल में कितने जिले हैं, ये प्रश्न यहाँ पे एक पूछा गया है। तो संथाल परगना की बात करते हैं छः, सात किसमें है? उत्तरी छोटा नागपुर में सात, दक्षिणी छोटा नागपुर में पाँच, पलामू और कोल्हान में तीन तीन जिले। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे छोटा जिला, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा हम लोगों ने देखा पश्चिमी सिंहभूम। अब यहाँ पे प्रश्न है सबसे छोटा जिला, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला रामगढ़। झारखंड का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, झारखंड का सर्वाधिक जनसंख्या, एक जगह हम लोगों ने देखा न्यूनतम जनसंख्या लोहरदगा, और यहाँ पे प्रश्न है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला रांची जिला। तो इस प्रकार ये कुल हमारे यहाँ पे थे टोटल पचहत्तर प्रश्न, जो कि झारखंड के दस जिलों के अलग अलग जो दस जिले हम लोगों ने डिस्कशन किया था। तो ये देख सकते हैं जो आप लोग रामगढ़, गुमला, गिरिडीह, सिमडेगा, चतरा, लोहरदगा, कोडरमा, खूंटी, पलामू, गोड्डा, इन दस जिलों में झारखंड जिला से संबंधित जो कि आप लोग के पचहत्तर प्रश्न आप लोगों के यहाँ पे अलग अलग प्रश्न कराए गए हैं। इनमें से कुछ जो प्रश्न है जैसे झारखंड राज्य का गठन हो गया, बिरसा मुंडा से संबंधित सर्वाधिक जनसंख्या, न्यूनतम क्षेत्रफल, सर्वाधिक क्षेत्रफल, राजकीय पशु पक्षी, ये सब वाले कुछ कुछ प्रश्न हैं जो कि तीन चार जिला में प्रश्न के रूप में पूछे गए हैं। तो उनको तो हम लोग दो तीन बार लेने का प्रयास तो नहीं किए गए। तो ओवरऑल ये जो पचहत्तर प्रश्न आप लोग देखिएगा, आने वाले जो नौ जिला में एग्जाम है, हर एक जिला में आप लोग के यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसी प्रकार झारखंड जीके के जैसा ही आप लोग का एक मैथ रीजनिंग का लाया जाएगा सेशन, और एक आप लोग का ऑल इंडिया जीके और साइंस का सेशन, दोनों को मिला करके लाया जाएगा। तो चलिए इस सेशन को आज हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। जय झारखंड, जोहार झारखंड।